क्या आप चाहते हो कि आपकी पर्सनैलिटी ऐसी हो कि आप जहां भी जाओ लोग आपको सबसे ज्यादा नोटिस करें, सबसे ज्यादा अटेंशन दे? अगर चाहते हो तो खुद में लाओ ये तेरह खास बातें, लोग आपको मुड़ मुड़ कर देखेंगे। Number one, get a straight body posture. According to doctor Lisa, जो एक बॉडी पोस्चर एक्सपर्ट हैं, वो कहती हैं कि बैड पोस्चर सिर्फ पेनफुल नहीं होता, ये आपको शॉर्टर, फैटर एंड ओल्डर भी दिखाता है। जब आपके पास एक बढ़िया पोस्चर होता है, आप मोर लाइकली ज्यादा से ज्यादा लोगों को अट्रैक्ट कर पाते हो। जब आपका पोस्चर झुका हुआ होता है, आपका ओवरऑल बॉडी झुका हुआ होता है। ऐसे सिचुएशन में आप छोटा और कम आत्मविश्वासी लगते हो। लेकिन जब आप स्ट्रेट रहते हो, आप ऑटोमेटिकली attractive लगने लगते हो। दो तरह के स्ट्रेट पोस्चर होते हैं, पहला डायनामिक पोस्चर और दूसरा स्टेटिक पोस्चर। डायनामिक मींस आप खुद के बॉडी को स्ट्रेट होल्ड करके रखते हो जब आप मूव कर रहे हो, यानी जब आप दौड़ रहे हो, चल रहे हो। स्टेटिक मींस आप खुद के बॉडी को होल्ड करके रखते हो स्ट्रेट जब आप मूव नहीं कर रहे हो, जब आप बैठे हो, जब आप सोए हो। जब आप इन दोनों को अपनाओगे तो आप सही बॉडी पोस्चर पाओगे। What is right body posture आप इस पिक में देख पा रहे होगे। Point number two, clean shoes. एक स्टडी किया गया जिसमें एक ग्रुप से कहा गया कि आपने सबसे ज्यादा जिस जूते को पहना है उसका पिक्चर रिसर्चर्स को दो। उस पिक्चर को लेने के बाद उन रिसर्चर्स ने एक और दूसरे सेपरेट ग्रुप को उन सारे पिक्चर्स को दिखाया और कहा कि आप लोग इनके बारे में जजमेंट्स दो, इनके बारे में बताओ। सरप्राइजिंगली वो लोग हर चीज उसके बारे में प्रेडिक्ट कर पाए। रिजल्ट ऐसा आया कि उन शूज से शूज ओनर की age, gender, income, anxiety, attachment सब रिवील हो गए। इन साइकोलॉजी शूज एक्यूरेटली आपके पर्सनालिटी को रिफ्लेक्ट करता है in terms of status, income, personality. जब आप पब्लिक में जाते हो आप सोचते होगे कि लोग क्या नोटिस करते होंगे, मैनर्स, क्लॉथ्स। लोग सबसे ज़्यादा जो नोटिस करते हैं वो होता है आपके शूज़। आप अपने शूज़ को जितना ज़्यादा साफ सुथरा केयर करके रखते हो, लोग सोचते हैं आप अपनी भी केयर उतनी ही ज़्यादा करते होगे। लेकिन मेक श्योर कि शूज़ को बचाने के लिए ऐसा भी मत करना।
No, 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 no.
Sneaker, formal shoes, sports shoes, boots and loafer, ये पांच शूज हैं जो आपके पास होने ही चाहिए अगर आप attractive दिखना चाहते हो, क्योंकि इनको आप अलग-अलग ओकेजन्स पर, अलग-अलग जगह पर पहनकर जा सकते हो और attractive बन सकते हो। Point number three, hair styles. I know कुछ ऐसे Hairstyles होते हैं जिससे लोग एलियन के रिलेटिव लगने लगते हैं, लेकिन टू बी वेरी ऑनेस्ट अच्छे Hairstyles आपको सच में attractive बना सकते हैं, क्योंकि लोग जब आपको देखते हैं तो सबसे पहले उनकी आंखें आपके Hairstyles पर जाती हैं, तो ये मोस्ट प्रोमिनेंट फीचर्स में से आ जाता है बॉडी में। तो 2022 में तीन बेस्ट Hairstyles हैं जो सबसे ज़्यादा चल रहे हैं आजकल और सबसे ज़्यादा attractive माने जाते हैं। Number one the fade, number two the undercut and number three the pompadour. एक अच्छा Hairstyle बहुत ज़्यादा मैटर करता है क्योंकि इसका डायरेक्ट कनेक्शन अट्रैक्टिवनेस से होता है और ये आपके कॉन्फिडेंस और सेल्फ एस्टीम को भी बूस्ट करता है। अगर आप शॉर्ट हेयर रखते हो ये आपको ज़्यादा कॉन्फिडेंट एंड प्रोफेशनल बनाएगा, एंड अगर आप लॉन्ग हेयर रखते हो ये आपको ज़्यादा यूथफुल एंड सेक्सी बनाएगा। Point number four, attractive eyes. Eyes shows the power of your soul. आंखें आपकी आत्मा के शक्ति को दर्शाती हैं और Attractive Eyes के लिए मैं सबसे ज्यादा बेस्ट सजेस्ट करूंगा No Fap. आंखों को attractive बनाना है, No Fap सबसे बेस्ट है। जब आप No Fap करते हो आपके अंदर बहुत ज्यादा एनर्जी स्टोर होती है एंड वो एनर्जी, वो पावर, वो डोमिनेंस आपकी आंखों में दिखता है। जब आप 70 डेज प्लस में जाओगे आप ऑटोमेटिकली नोटिस करोगे कि जब आप लोगों की आंखों में देखोगे वो नजरें झुका लेते हैं। इसका रीजन है आप काफी ज्यादा डोमिनेंट लगते हो उनको। अब No Fap आपको डोमिनेंट जरूर बनाता है, लेकिन अगर आप ये सोचते हो कि No Fap से आपको अद्भुत शक्तियां मिल जाएंगी कुछ ऐसे, तो आपको इन्हीं से जाकर सीखना पड़ेगा। देखो No Fap आपको सुपर ह्यूमन बना सकता है, लेकिन आपको भगवान नहीं बना सकता, सुपर हीरो नहीं बना सकता, याद रखो। डेफिनेटली No Fap से फीमेल अट्रैक्शन भी होगा, आपकी आंखें काफ़ी ज़्यादा attractive हो जाती हैं एंड डेफिनेटली लड़कियां उससे अट्रैक्ट होती हैं। आपकी आंखें काफ़ी क्लियर हो जाती हैं, आपकी आई साइट बढ़ जाती हैं एंड आपकी आंखों में एक अलग पावर, एक अलग चमक आ जाता है। तो अगर आप भी सुपर ह्यूमन बनना चाहते हो, फीमेल अट्रैक्शन चाहते हो, चाहते हो कि आप डोमिनेंट बनो, लेकिन No Fap नहीं कर पा रहे हो क्योंकि तड़प ही ऐसी है, तो my tips TV टीम ने एक बुक बनाया है, No Fap with extra power book. इस बुक को जिसने भी पढ़ा है वो No Fap कर पाया है क्योंकि ये 100% एक्यूरेसी के साथ ये बुक आता है। इस बुक में मैंने ऐसी ऐसी बातें बताई है जिसको पढ़ने के बाद आप ऑटोमेटिकली No Fap कर पाओगे, आपको No Fap करने का मन होगा। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है हमारे वेबसाइट का, samar jha डॉट कॉम का, वहां पर जाकर आप इसे बाय करो। मेक श्योर पेमेंट करने के बाद वेबसाइट पर डाउनलोड करने का भी ऑप्शन मिलेगा आपको, सो ध्यान से डाउनलोड कर लेना। ठीक है guys, अगर आपने अपने भाई समर को इंस्टाग्राम पर अभी तक फॉलो नहीं किया है तो प्लीज़ फॉलो कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है क्योंकि वहां पर मैं अमेजिंग रील्स एंड पोस्ट वगैरह शेयर कर रहा हूँ। Point number five, smile. Science कहता है कि चीयरफुल फेशियल एक्सप्रेशंस आपको ज़्यादा attractive बना देता है। जब रिसर्चर्स ने Smile और अट्रैक्टिवनेस के बीच के रिलेशन के बारे में पता किया तो उन्हें पता चला जितना ज़्यादा एक इंसान Smile करता है उतना ज़्यादा वो attractive लगता है। एक बार कुछ रिसर्चर्स ने कंप्यूटर ग्राफिक्स की मदद से बहुत सारे फेसेस बनाए जिसमें कुछ स्माइलिंग, कुछ सैड, कुछ नॉर्मल, बहुत सारे facial expressions and face shape थे। लोगों से पूछा गया कौन सा सबसे ज़्यादा attractive लग रहा है, लोगों ने बताया कि जो स्माइलिंग फेस है वो सबसे ज़्यादा attractive लग रहा है। Point number six, Tattoos. Tattoos जो होता है वो बहुत जल्दी अटेंशन कैप्चर करता है एंड ये आपको बहुत ज़्यादा मैस्कुलिन, बहुत ज़्यादा एग्रेसिव एंड बहुत ज़्यादा डोमिनेंट भी दिखाता है। दैट्स वाई गर्ल्स उस बंदे को ज़्यादा पसंद करती हैं जिसने tattoo बनवाया है एंड बॉयज़ भी उस गर्ल को ज़्यादा पसंद करते हैं जिसने tattoo करवाया है। According to this Hindustan Times report, Tattoos associated होते हैं गुड हेल्थ, मैस्कुलिनिटी, डोमिनेंस से। एक इंडिविजुअल जो tattoo करवाता है वो ज़्यादा स्ट्रॉन्गर, ज़्यादा attractive और खुद में ज़्यादा सेल्फ कॉन्फिडेंट महसूस करता है। Tattoo कैसा होना चाहिए? Tattoo कोई आइडिया, फीलिंग, कोई मेमोरी होता है जिसे आप हमेशा खुद के साथ कैरी करना चाहते हो। बट मेक श्योर कि मेमोरी और फीलिंग के पीछे भागते भागते ऐसा tattoo मत बना लेना कभी।
इस बहते हुए लहू की कसम, इस नाम की कसम जो मेरे दिल पे लिखा है, तुम मेरी हो।
Point number seven, attitude. Attitude is something जो आपके फर्स्ट इंप्रेशन से पता चल जाता है और इस वजह से लोग आपके पीछे भागते भी हैं एंड आपसे दूर भी भागते हैं। Attitude में सबसे पहला है चेप बनना बंद करो, लोगों के पीछे भागना बंद करो। उसके बाद है दूसरों को घूरना बंद करो ऑकवर्ड तरीके से। खुश रहना शुरू करो ताकि पॉजिटिव वाइब्स आए लोगों को आपसे। उसके बाद फनी बनो ताकि लोगों को आपके साथ रहने में मजा आए। अपनी वोकेबलरी को सही करो, उसमें ऐसे ऐसे वर्ड्स ऐड करो जो थोड़ा प्रीमियम लगे। आपकी वोकेबलरी ही आपको सड़क छाप टाइप लोगों से डिफरेंट बनाती है। आपकी ओवरऑल पर्सनालिटी ऐसी होनी चाहिए कि आप सामने वाले को डोमिनेंट लगो। Point number eight, clean shave और बियर्ड। कुछ लोग Clean shave में ज़्यादा attractive लगते हैं, कुछ लोग बियर्डेड लुक में ज़्यादा attractive लगते हैं। तो ऐसे सिचुएशन में आप जिसमें ज़्यादा attractive लगते हो वैसा ही रखो। एक रिसर्च में बहुत सारे सेल्समैन को कुछ सेल करने के लिए भेजा गया। कुछ Clean shave थे, कुछ बियर्डेड लुक में थे, कुछ ट्रिम्ड बियर्ड में थे। कस्टमर्स ने Clean shave वालों को ज़्यादा ट्रस्टवर्दी एंड ज़्यादा एक्सपर्ट माना और उनसे ज़्यादा सामान खरीदा। तो Clean shave आपको ज़्यादा attractive, ज़्यादा ट्रस्टवर्दी एंड ज़्यादा एक्सपर्ट दिखाता है। एक और स्टडी में पता चला कि जो बियर्डेड लुक वाले लोग होते हैं वो ज़्यादा attractive और डोमिनेंट लगते हैं वुमेन्स को। तो अगर आप एक ऑफिशियल बंदे हो या फिर बिजनेस वगैरह करते हो तो Clean shave रहो, ज़्यादा ट्रस्टवर्दी लगोगे, या फिर लड़कियों को इंप्रेस करना है तो फिर बियर्डेड लुक में रहो। वैसे मैंने क्यों दाढ़ी बढ़ा कर रखा है?
हम्म, राजा जी।
तुम लोग भी ना खामखा क्या क्या सोचने लगते हो। Point number nine, pink lips. अगर आप किसी इंसान का Pink lips देखते हो तो ऑब्वियसली ये हेल्दी बॉडी और बैलेंस माइंड का कमाल होता है। दिस मीन्स कि आप अपने फिटनेस का, अपने बॉडी का बहुत ज़्यादा ध्यान दे रहे हो एंड आपकी बॉडी बहुत सही चल रही है, एकदम हेल्दी है फिलहाल। रीज़न ऑफ डार्क लिप्स पाँच छः रीजंस हैं। धूप में घूमना, डिहाइड्रेशन, स्मोकिंग करना या फिर कोई एलर्जिक रिएक्शन हो सकता है, एनीमिया हो सकता है या फिर लैक ऑफ विटामिन्स भी हो सकता है। Pink lips आपके फेशियल फीचर को बहुत ज़्यादा attractive बना देता है। इस पर हमारी वीडियो आने वाली है तो वेट करो। पॉइंट नंबर टेन, Accessories. अगर आप Accessories वेयर करते हो तो आप ज़्यादा डोमिनेंट और attractive लगते हो। उसके साथ साथ जब आप कोई क्लॉथ्स पहनते हो तो उस पर वो चार चांद लगाता है। ऐसे Accessories जो आपके ओवरऑल लुक को बहुत ज़्यादा attractive बना देंगे एंड उस पर चार चांद लगा देंगे। पहला वॉच, उसके बाद है सन ग्लासेस, उसके बाद है ब्रेसलेट और उसके बाद है ईयर डॉप्स एंड अंगूठी। Point number eleven, shirts. Definitely मुझे पता है कि आप शर्ट्स पहनते हो, लेकिन शायद आपको ये नहीं पता होगा कि कौन-कौन से शर्ट्स सबसे ज़्यादा attractive माने जाते हैं। स्टडीज़ बताते हैं कि एक मैन अगर रेड शर्ट पहनता है तो वुमेन्स को ज़्यादा attractive लगता है। उसके बाद attractive शर्ट्स में आता है ब्लैक शर्ट।
ब्लैक शर्ट अगर आप पहनते हो तो आप ओवरऑल हर किसी को attractive लगोगे, हर एक इंसान को आप attractive लगोगे। रेड स्पेशली आप डेट के लिए पहन सकते हो, ब्लैक आप बिजनेस मीटिंग्स वगैरह में पहन सकते हो। एक थर्ड ऑप्शन भी है, थर्ड ऑप्शन है लाइट ब्लू शर्ट। ये भी आपको बहुत ज़्यादा प्रीमियम लगता है एंड ये आपको काफ़ी ज़्यादा attractive बनाएगा। मेरा फेवरेट ब्लैक है क्योंकि ये रॉयल कलर्स में से एक है। कुछ और ऐसे कलर्स हैं जिन्हें बहुत ज़्यादा attractive कंसिडर किया जाता है, वो है मरून और वाइट। वैसे कमेंट करके बताना आप किस कलर के क्लॉथ्स ज़्यादा पहनना पसंद करते हो। Point number 12, confidence on your face. अगर आप बात करो सोशल साइकोलॉजी की तो उसमें कॉन्फिडेंस को एक बहुत बड़ा ट्रेट माना जाता है। यानी अगर आपके अंदर कॉन्फिडेंस है तो सामने वाले को फील होता है कि आप में कुछ दम है। अगर आप खुद को लेकर कॉन्फिडेंट होते हो तो वो आपके चेहरे पर दिखता है एंड आपको बताना नहीं पड़ता है कि मैं ऑसम हूँ, आप ऑटोमेटिकली ऑसम दिखते हो, attractive दिखते हो। तो अगर आपको ज़्यादा कॉन्फिडेंट बनना है तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा सोशलाइज करना पड़ेगा, तभी इन्फीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स जो आपके अंदर है वो ख़त्म होगा। जब किसी इंसान के चेहरे पर कॉन्फिडेंस दिखता है ना तो वो ऑटोमेटिकली attractive लगने लगता है, लोगों को लगता है बंदे में कुछ दम है। कॉन्फिडेंट पर्सनालिटी का मतलब है सबसे पहले अपने अंदर के हीन भावना को खत्म करना। एग्जाम्पल के लिए अगर आप कहीं जाते हो, वहां पर बहुत हाई प्रोफाइल्स के लोग हैं एंड फीमेल्स वगैरह भी हैं, लड़कियां वगैरह भी हैं, एंड आप सोचते हो कि यार मैं attractive नहीं लग रहा हूँ, मैं लेस attractive लग रहा हूँ। तो ये जो लोगों को इम्प्रेस करने का आपके दिमाग में है ना, उसको छोड़ो। आप सोचो कि अगर मैं लेस attractive लग भी रहा हूँ तो क्या फ़र्क पड़ता है, क्या ही सोच लेंगे मेरे बारे में, क्या उखड़ जाएगा मेरा, मैं जैसा लग रहा हूँ बहुत अच्छा लग रहा हूँ, बहुत बेस्ट लग रहा हूँ, और ऐसे में आपका इन्फीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स जो है वो चला जाएगा। Point number 13, dressing style. किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में अगर आप प्रोफेशनली ड्रेसिंग करते हो तो आप ज़्यादा पॉजिटिव, ज़्यादा प्रोफेशनल एंड attractive लगते हो। एक बेहतर ड्रेस वो होता है जो आपके सेल्फ एस्टीम एंड आपके सेल्फ कॉन्फिडेंस को बूस्ट करे। तो ऐसे ड्रेस को वेयर करो जो आपके सेल्फ कॉन्फिडेंस को बूस्ट करे। अगर आप थोड़ा सा फैशन का ध्यान रख के वेल फिटेड क्लॉथ्स बाय करते हो तो ये काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लगता है एंड आपको प्रीमियम बनाता है। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो एक लाइक करें, क्योंकि आपके एक लाइक से हमारा पावर दोगुना हो जाता है। अगर आपको मुझसे कोई एडवाइस चाहिए, नंबर दिख रहा होगा, आप पेड कॉल बुक कर सकते हो। मैं पर्सनली आपसे बात करता हूँ एंड आपको एडवाइस देता हूँ। चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसे ही वीडियोज़ देखने के लिए। Thanks for watching guys, love you.